दोस्तों वुमेन्स बिग बैश लीग का मैच खेला जाने वाला है, जो कि खेला जाएगा पर्थ स्कॉचर और होबर्ट हरिकेन वुमेन के बीच में। ऑलरेडी दोनों टीम के बीच में एक हेड टू हेड मैच खेला जा चुका है, जिसमें पर्थ स्कॉचर वुमेन ने काफ़ी अच्छे से विन करा था। दोस्तों इस मैच में कुछ ग्रैंड लीग के डिफरेंशियल प्लेयर आप लोगों से शेयर करने वाला हूँ, जो आपको काफ़ी अच्छा आज के मैच में विनिंग करवा सकते हैं। स्मॉल लीग खेल रहे हो तो भी आप लोगों के लिए वीडियो, और ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों अपन वेन्यू की बात कर लेते हैं। W A C A cricket ground पर मैच खेला जाने वाला है, ऑस्ट्रेलिया में है, जो कि दोस्तों यहाँ पर अगर अपन बात करें इस वेन्यू की दोस्तों, तो यहाँ पर इस साल का ये पहला मुकाबला खेला जाने वाला है। पिछले जो मैचेस यहाँ पर खेले गए, आप यहाँ पर परफॉर्मेंस देख सकते हो। 2022 में मैचेस यहाँ पर खेले गए थे, जिसमें दोस्तों देखोगे तो पेस लास्ट जो मैच खेला गया था उसमें स्पिनर को अच्छी मदद मिली थी, लेकिन जनरली यहाँ पर पेसर्स को ज़्यादा मदद मिलती है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों लास्ट मैच में जो स्कोर कार्ड रहा था एक सौ छाछठ बनाए थे सिडनी थंडर ने, और पर्थ स्कॉचर वुमेन का होम ग्राउंड है, तो इनका यहाँ पर मैचेस आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों 2021 में भी कुछ मैचेस खेले गए थे, यहाँ पर आप देखोगे पेसर्स का बोलबाला काफ़ी ज़्यादा रहा था, और 2022 में जो लास्ट सेकंड मैच खेला गया था उसमें भी पेसर्स ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। तो ओवरऑल मान के चलना पेसरों के लिए बहुत बेहतरीन वेन्यू रहने वाली है, और होम ग्राउंड जो रहेगा दोस्तों वो रहेगा पर्थ स्कॉचर वुमेन का। और यहाँ पर दोस्तों टीम ऑन ऑल आउट ज़्यादा होती है, रन थोड़े से कम देखने को मिलते हैं। आप यहाँ पर परफॉर्मेंस देख सकते हो इन तीनों स्कोर कार्ड में आप विकेट ज़्यादा गिरते हुए देखोगे, और जो रन बने हैं वो एवरेज बने हैं 120 के अराउंड, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो मैचेस हुए हैं उसमें पर्थ स्कॉचर ने चौदह मैचेस खेले हैं, दस मैचेस जीती है, जिनमें से होबर्ट ने चार मैच खेले हैं, एक ही मैच विन कर पाई है। तो पर्थ स्कॉचर का होम ग्राउंड है, होम ग्राउंड का एडवांटेज भी इनको मिलने वाला है। इसके अलावा पॉइंट्स टेबल में आप दोनों टीमों की पोजीशन देखोगे, पर्थ स्कॉचर फिफ्थ पे चल रही है और होबर्ट हरिकेन दोस्तों एक मैच खेला है, हारी है और लास्ट में चल रही है। और होबर्ट हरिकेन अपने लिए आज डिफरेंशियल पिक रह सकती है, डिफरेंशियल टीम रह सकती है, क्योंकि इनके प्लेयरों का सिलेक्शन काफ़ी कम है, जो आज अपने को ग्रैंड लीग में अच्छा विन करवा सकते हैं। इस वेन्यू में पिछले जो दस मैच खेले गए उसमें पहले बैटिंग करते हुए भी पाँच और चेस करते हुए पाँच मैचेस विन किए गए हैं। इसके अलावा इस वेन्यू के अगर टॉप थ्री परफॉर्मर देखोगे दोनों साइड से, तो यहाँ पर दोस्तों बेथ मुने के रिकॉर्ड बहुत ज़बरदस्त रहते हैं, इकतीस का औसत है। सोफी डिवाइन भी इकतालीस का औसत से खेलती हैं, और नेट स्काइवर जो कि पिछले दो मैचेस मिस करी हैं, अगर आती हैं तो इस वेन्यू पर इनके रिकॉर्ड अच्छे हैं। हैदर ग्राम के अच्छे रिकॉर्ड है, लीजली ली ने भी अच्छा परफॉर्मेंस दे रखा है, लास्ट में जीरो पे आउट हुई, इस मैच में अपने लिए ग्रैंड लीग में ट्रंप कार्ड पिक रहेंगे लीजली ली। और एलिस विलानी नहीं है, सो इनको हटा दो। बॉलर्स में देखोगे अगर आप तो दोस्तों पीपी क्लेरे के अच्छे रिकॉर्ड रहे हैं इस वेन्यू पे, पच्चीस मैचों में सत्रह विकेट निकाले, ज़्यादा अच्छे नहीं है। और अलाना किंग ने दस मैचों में तेरह विकेट। और आज के जो डिफरेंशियल रहेंगे लिली माइल्स, इनको आपको जरूर ट्राई करना है ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो। अभी तक टीम इनको गेंदबाजी कम दे रही है, लेकिन दोस्तों अच्छी प्लेयर है और इस वेन्यू पे अच्छा कर सकती है। हालांकि ये स्पिनर है और हो सकता है कि इनके ओवर कम हो सकते हैं, फिर भी इनको आप ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना। हैदर ग्राम के रिकॉर्ड ठीक ठाक रहे हैं बॉलिंग में। इसके अलावा मॉली स्टेनो के अच्छे रिकॉर्ड है और निकोला केरे के भी ठीक रिकॉर्ड। निकोला केरे अवेलेबल नहीं है। यहाँ पर देखोगे हेड टू हेड में तो पर्थ स्कॉचर थोड़ा सा आगे रही है, ग्यारह मैचेस उन्होंने हेड टू हेड में विन करे हैं और होबर्ट ने मात्र चार मैचेस विन करे हैं। हेड टू हेड में दोस्तों टॉप थ्री बैट्समैनों की बात करें तो सोफी डिवाइन अच्छा खेलती है, साठ का औसत है, बहुत ज़बरदस्त रिकॉर्ड रखती है। बेथ मुने के छियालीस का औसत है और पी क्लेरो पिपारे की बात करो तेरह मैचों में 125 रन है। यहाँ पर लिजली ली के भी ठीक ठाक रिकॉर्ड रहे हैं, एलिस विलानी के ठीक रिकॉर्ड है, एलिस विलानी नहीं, निकोला केरे नहीं है दोस्तों। Top three head to head बॉलरों की बात करें तो अलाना किंग अच्छा करती हैं, सोफी डिवाइन के ठीक रिकॉर्ड है और टी पेस्टल के अच्छे रिकॉर्ड है। यहाँ पर निकोला केरे हैं, स्मॉलिस्ट ट्रेनों के ठीक ठाक रिकॉर्ड है और एम गिब्सन के भी ठीक रिकॉर्ड रहेंगे। तो ये इनके हेड टू हेड के रिकॉर्ड रहे हैं। लास्ट जो हेड टू हेड खेला गया था दोनों टीमों के बीच में, उसमें क्या हुआ था, होबर्ट हरिकेन बुरी बुरी तरीके से जीती हारी थी। और ये दोस्तों इस सीरीज का ही मुकाबला है दोस्तों, जो कि तीसरा मुकाबला था इस इस सीरीज का दोस्तों। यहाँ पर डिवाइन अच्छी चली थी, लॉरेन विनफील्ड ने भी सत्ताईस रन बनाए थे, अलाना किंग, और यहाँ पर एक नई प्लेयर आई है क्लोरा एंसपोर्ट। इनके मैंने रिकॉर्ड देखे, रिसेंट फॉर्म जो चल रहा है एक्सीलेंट चल रहा है, अच्छी कैप्टन ऑप्शन रहेगी, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना है। स्टेला कैम्पबेल को दो विकेट मिला था, यहाँ पर मॉली स्ट्रेनर चली थी और ये मैच दोस्तों पर्थ स्कॉचर ने काफ़ी ईजिली विन करा था। इसके अलावा last second head to head की बात करें जो कि दो हज़ार बाईस यानी कि पिछले साल खेला गया था, तो यहाँ पर आप देखोगे हैदर ग्राम चली थी दोस्तों, बेथ मुने ने बैटिंग में अच्छा कॉन्ट्रीब्यूट करा था और अलाना किंग टी पेस्टल को तीन तीन विकेट मिले थे इस मैच में। इसके अलावा दोस्तों ग्रैंड लीग की कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं। ग्रैंड लीग की पहली टिप जो रहने वाली है दोस्तों, वुमेन्स के मैचेस में जनरली होता क्या है, ग्रैंड लीग लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई रहते हैं, तो नए प्लेयरों को आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और ऐसे प्लेयर दोस्तों जो कि पिछले मैच में ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाए उनको ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि वह वो जो प्लेयर रहते हैं वो ग्रैंड लीग में आपको काफ़ी अच्छा विनिंग करवाते हैं। और वुमेंस के मैचेस में क्या होता है दोस्तों, हर मैच में नई नई प्लेयर निकल के आती है बाहर। इसका कुछ एग्जांपल देख लो, बेथ मूनी फर्स्ट मैच में फ्लॉप रही थी, दूसरे मैच में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही उनकी। सोफी डिवाइन पहले मैच में ज़बरदस्त खेल के गई थी, दूसरे मैच में फ्लॉप गई और कुछ नए डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आए थे। तो इस तरीके से दोस्तों सारा ग्लेन के बताऊँ, सारा ग्लेन ने भी पहले मैच में तीन विकेट निकाले थे, सॉरी अलाना किंग ने पहले मैच में तीन विकेट निकाले थे और दूसरा जो मैच रहा था उसमें विकेट लेस गई थी और कुछ दूसरी प्लेयर अच्छा परफॉर्म करके गई थी। तो वुमेंस के मैचेस में जनरली ऐसा ही होता है, तो ग्रैंड लीग के लिए मैच एक्सीलेंट रहते हैं। दूसरा रहता है दोस्तों कि बड़े बड़े प्लेयरों पे आपको रिस्क लेना चाहिए, स्पेशली वुमेंस के मैचेस में ग्रैंड लीग लगने की बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी रहती है, क्योंकि बहुत बार होता है दोस्तों बड़े बड़े प्लेयर्स भी फ्लॉप जाते हैं, तो इन मैचेस में आपकी ग्रैंड लीग बहुत ईजिली लग सकती है। हैदर ग्राम, लीजली ली दोनों के दोनों जीरो रन पे आउट हुए हैं और जीरो वाले प्लेयर नेक्स्ट मैच में बढ़ करके आता है। तो ये दो प्लेयर आज अपने लिए ट्रंप कार्ड पिक रहने वाली है, इनको आपको ज़रूर ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना चाहिए दोस्तों। इसके अलावा ग्रैंड लीग के कुछ कैप्टन ऑप्शन सुन लो। सी एंट वर्थ की बात करो दोस्तों, फॉर्म बहुत बेहतरीन चल रहा है, ज़रूर ट्राई करना। ओपन प्लस डेथ में बॉलिंग कर रही है, ग्रैंड लीग में एक्सीलेंट कैप्टन ऑप्शन ये रहने वाली है। अलाना किंग इंपॉर्टेंट है, लास्ट में विकेट नहीं मिला है, इस मैच में बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। जीएल में ट्रंप कार्ड पिक रहने वाली है। ब्राउनिस में दोस्तों लास्ट में कुछ खास ज़्यादा ज़बरदस्त परफॉर्मेंस नहीं करके गई, बट बॉलिंग और बैटिंग दोनों का एडवांटेज है। बैटिंग में ओपन प्लस बॉलिंग में भी तीन चार ओवर आपको डालती हुई दिखेंगी, तो इनको भी आपको कैप्टन ज़रूर ट्राई करना चाहिए। हालांकि लास्ट मैच में रन ज़्यादा पड़ गए थे तो इनसे मात्र एक ओवर की गेंदबाजी कराई गई थी। सोफी डिवाइन दोस्तों स्मॉल लीग में सबसे सेफेस्ट कैप्टन ऑप्शन रहने वाली है, हैदर ग्राम रहने वाली है और बेथ मुने भी सेफ कैप्टन ऑप्शन में रहने वाली है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, सोफी डिवाइन का कैप्टन परसेंट पैंसठ परसेंट है, हैदर ग्राम का भी करीब करीब पंद्रह के करीब परसेंट रहेगा और बेथ मुने का भी बांध के चलना। तो ये तीन प्लेयर का जो कैप्टन परसेंट रहेगा पिचासी परसेंट रहने वाला है। और ये तीन प्लेयर दोस्तों अगर आज फ्लॉप होती है तो ग्रैंड लीग में आपकी जो डिफरेंशियल प्लेयर आपको बताया है उनको ट्राई करोगे तो बहुत अच्छी आपकी ग्रैंड लीग में रैंक लग सकती है। ध्यान रखना मैच एक्सीलेंट है, जीएल में जरूर ट्राई करना और ग्रैंड लीग के लिए वुमेन्स के मैचेस बहुत बेहतरीन रहते हैं दोस्तों। इसके अलावा पर्थ स्कॉचर की प्लेइंग इलेवन देख लो, सबसे पहले जो दो मैचेस को इसमें एक मैच जीता है एक मैच हारा है दोस्तों। और इनका अगर आप प्लेयरों की परफॉर्मेंस देखोगे और यहाँ पर इनका स्कोर कार्ड मैंने मेंशन कर रखा है दोनों टीमों का, दोनों मैचों में क्या परफॉर्मेंस रहा है। बेथ मुने एक मैच में चली, एक मैच में फ्लॉप रही है। सोफी डिवाइन की बात करें दूसरे मैच में कुछ खास नहीं कर पाई थी, बॉलिंग में एक विकेट मिल गया, अदरवाइज ये बिल्कुल कम पॉइंट दिला रही थी। मेडी डार्के ने लास्ट में जीरो पॉइंट दिलाए हैं और ग्रैंड लीग में आप इनको इनको ट्राई कर सकते हो। एमी जोन्स पहले मैच में बुरी तरीके से खेल रही थी, एक भी हिट नहीं मिला मार पाई थी चौके के लिए, सोलह गेंदों में मात्र चौदह रन थे। दूसरे मैच में दो चौके दो छक्के मारे और तीस रन बनाए थे, बहुत अच्छे टच में दिख रही थी। एमी हेजर ने दोस्तों लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले हैं, तो ध्यान रखना इन पे आप रिस्क ले सकते हो क्योंकि इनका सिलेक्शन अब हो चुका है अस्सी परसेंट के करीब। तो ग्रैंड लीग में इन पे रिस्क ले सकते हो, स्मॉल लीग में आप सेफ जाने के लिए इनको ट्राई कर सकते हो। अलाना किंग लास्ट में विकेट लेस गई है, ध्यान रखना इस मैच में बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, कैप्टन लायक प्लेयर है, ज़रूर कैप्टन आपको ट्राई करना चाहिए इनको। और पीपी क्लेरी भी लास्ट में विकेट लेस गई है, ये भी इस मैच में ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट साबित हो सकती हैं। लिली माइल्स दोस्तों लास्ट में एक ही विकेट मिला था और अच्छी प्लेयर है, इनको आपको ज़रूर कैप्टन ट्राई करना चाहिए। ग्रैंड लीग में एक आध टीम में आप इनको बना सकते हो। इस वेन्यू पे इनका रिकॉर्ड एक्सीलेंट है, इस कारण से मैं बोल रहा हूँ। इस वेन्यू में सबसे बेहतरीन रिकॉर्ड इनके ही है, छः मैचों में बारह विकेट निकाले हैं जो कि बेहतरीन रिकॉर्ड है और बहुत ही कम लोगों की टीम में, तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि इन पे आप ट्राई कर सकते हो, रिस्क ले सकते हो। सी एनस्टोन का फॉर्म बहुत ज़बरदस्त चल रहा है, इनको आपको फिर से फिर ट्राई करना चाहिए और ओपन डेथ की बॉलर है, बिल्कुल ट्राई करना और ग्रैंड लीग में एक इंपॉर्टेंट मस्ट पिक रहेंगे, स्मॉल लीग में भी लेके चल सकती हो। स्टेला कैम्पबेल लास्ट में कुछ खास नहीं कर पाई, विकेट नहीं मिला, तो ऐसे प्लेयरों को आपको इस मैच में ट्राई करना चाहिए जो कि लास्ट में फ्लॉप गई है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। होबर्ट हरिकेन वुमेन की बात करें तो इन्होंने एक मैच खेला है जिसमें हारी थी और यहाँ पर अगर आप डिफरेंशियल प्लेयर देखोगे तो लीजली ली लेने वाली है पहली trump card pick, Heather Graham रहने वाली है, हालांकि सेफ में आती है लेकिन ग्रैंड लीग में भी आप इनको कैप्टन बना सकते हो क्योंकि जीरो पे आउट हो रही है। ब्राउनी स्मिथ लास्ट मैच में कुछ खास करनी पाई, सिलेक्शन थोड़ा सा कम हो चुका है, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, अच्छी पिक है। नाओमी स्टेलेनबर्ग फ्लॉप गई हैं और यहाँ पर रूथ जॉन्स्टन ये बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर ट्राई करना, ये बॉलिंग भी करती है, लास्ट मैच में इनसे एक भी ओवर नहीं डलवाया गया, इस मैच में बॉलिंग ये कर सकती है दोस्तों। ठीक है, और इनके मैंने पिछले पाँच एक छः मैचेस देखे, उन सभी मैचों में इन्होंने बॉलिंग करी है, बस लास्ट इसमें गेंदबाजी नहीं दी गई इनको। तो इस मैच में चांसेस है कि ये बॉलिंग करती हुई दिख जाएँ और बैटिंग में भी बेहतरीन बल्लेबाज है, इनको आपको ज़रूर आज ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहिए। सिलेक्शन बहुत कम है इसलिए मैं आपको ये सजेस्ट कर रहा हूँ। मॉली स्टेनो की परफॉर्मेंस लास्ट में ज़बरदस्त रही है और अच्छी प्लेयर है, अच्छे फॉर्म में भी है। इसके अलावा दोस्तों इनको ट्राई कर लेना, ओपन प्लस डेथ की बॉलर है, पूरे चार ओवर डालती हुई दिखेंगी और विकेट नहीं मिला है लास्ट में, इसमें इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। मैसी गिब्सन अच्छी है और सबनम इस्माइल भी लास्ट में विकेटलेस गई हैं, तो इनको भी आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहिए आज के मैच में। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पर्थ स्कॉचर का स्क्वाड डिटेल देख लो। यहाँ पर आपको सभी प्लेयरों का रिसेंट फॉर्म दिख जाएगा, क्या फॉर्म चल रहा है और ओवरऑल टी ट्वेंटी में क्या रिकॉर्ड है वो भी मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है। तो लॉरेन फील्ड की बात करूँ तो ये एक बेहतरीन प्लेयर है और बेहतरीन परफॉर्मेंस देती है और इनका आप देखोगे लास्ट में 89 रन बना, लास्ट सेकंड मैच में 89, उसके पहले 83 बना के आ रही है। अच्छे फॉर्म में इंपॉर्टेंट पिक है, ज़रूर आप लेके चल सकते हो। बेथ मुने की बात करूँ दोस्तों तो इनका फॉर्म इस तरीके से चल रहा है और बेथ मुने भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, अच्छी खासी बैटिंग कर लेती है और टीम की जो विकेट कीपिंग कर रही है वो ये कर रही है। एमी जॉन्स नहीं कर रही हैं तो आपको एक्स्ट्रा जो पॉइंट मिलेंगे विकेट कीपिंग की इनसे मिल सकते हैं। एमी जॉन्स ये रिकॉर्ड है। इसके अलावा सोफी डिवाइन, लीसा ग्रिफिन, यहाँ पर आप इनके परफॉर्मेंस देख सकते हो, इन प्लेयरों के रिकॉर्ड देख सकते हो। रिसेंटली फॉर्म क्या चल रहा है, ये रिकॉर्ड शायद थोड़े से अपडेटेड नहीं है, सीरीज स्टार्ट होने के पहले के रिकॉर्ड है, तो ध्यान रखना आप ये सीरीज के रिकॉर्ड क्योंकि ऑलरेडी अपन ऊपर देख चुके हैं, तो इसलिए सीरीज स्टार्ट होने के पहले की क्या परफॉर्मेंस थी वो यहाँ पर मैंने मेंशन कर रखा है। तो पीपी क्लेयर अच्छे फॉर्म में दिख रही है। यहाँ पर लीली की बात करूँ तो ये इनका टच दिख रहा है, ठीक ठाक फॉर्म में दिख रही है। इसके अलावा ये जो प्लेयर जिसके बारे में आपको बता रहा था, इस सीरीज में भी चार विकेट निकाल चुकी है और इसके पहले भी ज़बरदस्त फॉर्म में ही दिख रही थी दोस्तों। टी पेस्टल की बात करूँ तो इनके रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है, इतने कोई खास परफॉर्म नहीं करा है पिछले दस एक मैचेस में। पीपे क्लेरो की बात करूँ तो इनसे टीम ने बॉलिंग नहीं कराई थी, लेकिन अभी इस सीरीज में कुछ ओवर करती हुई दिख रही है, बट बैटिंग में देखोगे तो एक्सीलेंट टच में दिख रही है ये। होबर्ट हरिकेन वुमेन की तरफ से बात करें दोस्तों तो लीजली ली इतने कोई खास फॉर्म में नहीं है, बट लास्ट टाइम से जीरो पे आउट हुई तो आपको इनको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। बेथ मुने को कुछ टीमों में आप ड्रॉप कर सकते हो, रिस्क ले सकते हो और उस टीमों में आप इनको प्रीफर कर सकते हो। ब्राउन स्मिथ भी बेहतरीन प्लेयर है, ज़रूर ट्राई कर लेना इनको। एलिस बिलानी नहीं है अभी अवेलेबल, जब आएंगी तब इनको ज़रूर लेके चलना है क्योंकि इनका फॉर्म देखो बहुत बेहतरीन फॉर्म चल रहा है दोस्तों। हैदर ग्राहम की बात करूँ, ये भी एक अच्छी विकेट टेकर बॉलर है और बैटिंग में भी कंट्रीब्यूट करती है। लास्ट में जीरो पे आउट हो रही है, इस मैच में बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। निकोला केर इस तरीके से, रुथ जॉन्स्टन, ये देखो दोस्तों रुथ जॉन्स्टन जिनसे लास्ट मैच में गेंदबाजी नहीं कराई गई, रिसेंटली इन्होंने बॉलिंग करी है पिछले दसों के दसों मैचेस में और इस मैच में चांसेस है कि बॉलिंग दे सकती है, इनको मिल सकती है और अगर ऐसा होता है विकेट लेके जाएंगी तो ये एक्सीलेंट ट्रम्प कार्ड पिक है ग्रैंड लीग के लिए। इसके अलावा नाओली स्टोलेनबर्ग का परफॉर्मेंस देख सकते हो, टॉप ऑर्डर अगर कोलैप्स होगा तो ये भी स्कोर कर सकती है दोस्तों, इन्हों रिकॉर्ड रिसेंटली अच्छे रहे हैं। इसके अलावा एमी स्मिथ है दोस्तों, इन्होंने भी बॉलिंग नहीं करी है लास्ट इसमें और टीम चाहे तो इनसे बॉलिंग करवा सकती है, इनकी भी परफॉर्मेंस एक्सीलेंट रही है रिसेंटली दोस्तों। मॉली स्ट्रेनर की परफॉर्मेंस एक्सीलेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट पिक है। मैसी गिब्सन ने भी रिसेंटली अच्छा परफॉर्म करके आ रही है और सबनम इस्माइल का भी फॉर्म ज़बरदस्त चल रहा है, तो इनका भी आप देख सकते हो कि इनको भी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। लास्ट में ये भी विकेटलेस गई हैं, तो ऐसे प्लेयरों को ज़रूर ट्राई करना जो लास्ट में परफॉर्म नहीं करके आ पाई हैं, तो इस मैच में अच्छा कर सकते हो और वही अपने लिए ग्रैंड लीग में विन विनिंग का सीक्रेट रहेंगे और वही अपने को ग्रैंड लीग में अच्छा बात करूँ दोस्तों तो स्मॉल लीग की मैं ये टीम बना रहा हूँ, बाकी फाइनल टीम जो भी रहेगी मैं आपको Telegram चैनल पर शेयर कर दूंगा। स्मॉल लीग वैसे दोस्तों अभी मैं नहीं खेल रहा हूँ तो स्मॉल लीग टीम शायद आपको शेयर ना कर पाऊँ, लेकिन तीन जो मेरी फाइनल ग्रैंड लीग की टीम रहेगी वो मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। तो टेलीग्राम पर अगर आप नहीं जुड़े हो तो ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। विकेट कीपिंग में फिलहाल दोस्तों मैं स्मॉल लीग का आपको एक प्रीव्यू दे रहा हूँ, तो बेथ मुने अच्छे पिक रहेंगे, बट ग्रैंड लीग में आपको एम एलन जोन्स और लीजली ली को ज़रूर ट्राई करना है। इसके अलावा आगे बढ़ो, यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में दोस्तों Lauren Winfield one of the best option है, इनका सिलेक्शन भी बहुत हाई है और बाकी किसी भी प्लेयर इतनी कोई खास नहीं है तो आप इजीली इनको ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ पर डार्क है लास्ट में जीरो पे आउट हो रही है, तो अगर आपको लगता है कि आपको थोड़ी रिस्क लेना चाहिए तो आप लॉरेन विनफील्ड को हटा सकते हो अपनी टीम में, एम डार्के को ट्राई कर सकते हो। तो ये चीज़ आप कर सकते हो ग्रैंड लीग में। इसके अलावा स्टेलेनबर्ग का भी फॉर्म बेहतरीन चल रहा है, कुछ टीमों में आप ग्रैंड लीग में इनको भी लेके चल सकते हो। आगे बढ़ते हैं, ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे नेट स्काइबर ब्रंट नहीं है, सोफी डिवाइन, हेदर ग्राम, ये दोनों सेफ पिक है और इनको मैं लेके चलूंगा अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीमों में दोस्तों। इसके अलावा ब्राउनी स्मिथ अच्छी पिक है, जरूर ट्राई कर लेना। और यहाँ पर एक प्लेयर पे आपको रिस्क लेना है वो है एल्जर दोस्तों। लास्ट में तीन विकेट मिल गए, इस कारण से बहुत हाई सिलेक्शन हो चुका है इनका। तो ग्रैंड लीग में आप अपने लिए ऐसे प्लेयर बन गई जिनको आप रिस्क ले सकते हो, ड्रॉप कर सकते हो। इनकी जगह भी डिफरेंशियल प्लेयर ले सकते हो, जैसे कि रुथ जॉन्स्टन को ट्राई कर सकते हो। इनसे टीम ने बॉलिंग नहीं कराई गई लास्ट मैच में, लेकिन बॉलिंग ये कर सकते हैं। मैंने आपको इनके स्टेट्स दिखाए, बहुत बेहतरीन रिकॉर्ड है इनके। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, फिलहाल स्मॉल लीग का टीम देख रहे हैं तो इसलिए मैंने उनको ड्रॉप कर रखा है दोनों को। सोफ ये रहने वाली है सबनम इस्माइल मेरी टीम में, मॉली स्टर्नर रहेंगे, अलाना किंग रहेंगी। इसके अलावा दोस्तों एल माइल्स अच्छी प्लेयर है, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना। अभी मैं इसलिए ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि इनसे टीम ज़्यादा गेंदबाजी नहीं करा रही है। बाकी पीपी क्लेरो को आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो, एम गिब्सन भी अच्छे फॉर्म में है, इनको भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों ये जो प्लेयर है इनको लेके चल रहा हूँ मैं क्योंकि अभी फॉर्म बेहतरीन चल रहा है और रिसेंटली भी अच्छा करके आ रही है और अभी थोड़ा सा सेफ जाने के लिए मैं इनको अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। और यहाँ से दोस्तों मैं लीजली ली को लेके चल रहा हूँ। तो फिलहाल मेरा फाइनल टीम का, फिलहाल मेरा स्मॉल लीग का प्रीव्यू ये बन रहा है और फाइनल मेरी ग्रैंड लीग की टीम मैं आपके साथ शेयर करूंगा Telegram चैनल पे। तो तीन जीएल टीम के लिए आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा Telegram चैनल को दोस्तों। और ग्रैंड लीग में मैच एक्सीलेंट है, स्मॉल लीग में आप भले ही छोड़ सकते हो लेकिन जीएल में एट मैच जरूर ट्राई करना दोस्तों। फाइनल अपडेट Telegram चैनल पर मिलेंगे, टेलीग्राम पर नहीं जुड़े ज्वाइन कर लेना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ लिंक मिल जाएगी, उनको चेकआउट कर सकते हो आप। और इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो।